हेलो फ्रेंड्स आज मैं आप सबको क्लास्ट इन पंजाबी साहिता क्रंग का फोर्स चैप्टर के बारे में समझाने जा रही हूँ मैं किसे तो कट नहीं ए कहाणी डॉक्टर दर्शन सिंग आश्ट दी लिखी होई है एस विच कहाणी कार ने एक अजीही लड़की बारे दस्या है जो कि अपनी बिमारी कारण लट्ता तो नकारा है पर उसने बहादरी दी अजीही तस्वीर पेश किती कि सारे स्कूल वाले उसनों इनाम देन देहन उस लड़की दना रजनी है ते ओ इस कहाणी दी मुख पातर है जो कि पोलियो दी बिमारी दी शिकार है ओ एक ग्यारा बारा साल दी कुडी है ओ पड़ाई विच होशियार समझदार ते बेहत मेंती है पोलियो दी बिमारी होण करके वी पड़ाई प्रती उस दे इरादे पक्के हन ओ खेड मुकाबलियां विच वी किसे तो पिछे नहीं है पड़ाई लई ओ एनी जादा समर्पित है कि कितनी भी गर्मी होई कितनी भी थंड पैजाए ओ स्कूल जान लई आलस कदे भी नहीं कर दी जे कदी उस दी माता उसनों गर्मी वाले दिना विच स्कूल तो छुट्टी करन लई केंदी भी है ता ओ एग कहके मना कर दिन दिये कि एक दिन वी गैर हाजरी गैर हाजरी मीन्स एपसेंट एक दिन वी गैर हाजरी उसनों कबूल नहीं जे वो स्कूल नहीं जावेगी ता उसनों सलाना समागम सलाना समागम आनौल फॉंक्शन विच वद क्लास लगाउन दा नाम भी नहीं मिलेगा आनौल फॉंक्शन में आपने सुना होगा कि उन बच्चों को वाट दिया जाता है जो पूरे year में पूरे साल जो absent नहीं होते हैं देली आते हैं तो यहां रजनी कह रही है कि अगर वो रोज स्कूल नहीं आएगी तो उसको आनल फंक्शन में वोट नहीं मिलेगा रजनी बहुत बहादर ते पक्के एरादे ते अपने कम आप करन वाली कुड़ी है एई कारण है कि ओ स्कूल अपनी ट्राइ साइकल ते जान दी है जेड़ा की ओस दे कर तो कोई तिन किलोमीटर दी दूरी उपर है बरसाता दे देना विच स्कूल विच रजनी दे इंचार्ज अधियापक मास्टर मोहनलाल जमात दे बार वल वदे हुए का कारण परिशान हन वदे हुए का मीन्स बड़ी हुई जो घास है उनको देखे मास्टर मोहनलाल परिशान है और नो इस गल्दा डर बढ़े हुए है कि कोई जीव जन्तू किसे विध्यारती नो नुकसान ना पहुचा दे मास्टर मोहनलाल दी गल्द सच हो जान्दी है जदो बाहर उग्ये हुए का विचो रेंगदा होया एक तिन फुट लंबा साप रजनी दी जमात विच खिड की राही आ जान्दा है जदो राहुल उस तिन फुट लंब में साप नू वेखदा है ता उस दे रोला पाउंड ते सारे विध्यारती ची का मारन कमरे विच दोड़ना शुरू कर दिन दे हन ते जदो सारे विध्यारती ची कर लग दे हन साप वी कबरा जान्दा है कमरे दा फर्ष पक्कासी एस लई सप अपने चुपन लई खुड लब रहा सी खुड मींज एक मोरी जिथे सप चुप सकता है तो आपने आपनों सेफ कर सकता है ता सप इदर उदर दोड़न लग दा है सारे विध्यारती ता बाहर आ जान्दे हन पर रजनी लई बाहर निकलना बहुत ओखा हो जान्दा है क्योंकि ओ पोलियो दी शिकार है ऐस करके ते ओ क्लास विच ही फसी रे जान्दी है खिड़की चो बच्चे बहुत रोला पाउन दे हन ते उसनों बाहर आउन लई आख दे हन तब रजनी दे दिमाग विच फोरन एक तरकीब आउन दी है ते ओ जल्दी नाल आपना ते आपनी साथी दा पूरा बस्ता खाली करके थोड़ी थोड़ी दूरी ते फर्श उपर सुट दिन दी है सब ओना विच्चों एक बस्ते विच वड़ जान्दा है सब दी थोड़ी जी पूछ बाहर रह जान्दी है पर तावी रजनी फटा फट बस्ते दा मूँ कुट के फड़ लेन्दी है बच्चे बहुत रोला पाउंदे हन कि रजनी बस्ते नूँ छट देवे पर ओ नहीं मन दी जदो स्कूल दा सेवादार प्राण नात सोटी ले के सपनू मारन लगदा है ता रजनी उसनू बेंती कर दी है कि ओ उस सापनू ना मारे ओ उस सपनू चिडिया कर पेज़न लई केंदी है उस दी ऐप आवना सारे अधियापका नो भी बहुत पसंद आउंदी है ओ बड़े त्यान नाल उस सपनू चिडिया कर छट के आउंदी है ते जदो चिडिया कर दे वड़े अफसर नो पूरी गल्दा पता लगदा है ता ओ आप रजनी नो स्कूल दे सलाना समागम वेच आन्वल फंक्शन में केवल सनमानित ही नहीं करदा सगो उस दे नाम नो राष्ट्रपती अवार्ड लई पेंजर दीवी सिफारिश करदा है ओ रजनी दी बहादरी लई बहुत तारीफां करदा है कि सानू उस तो प्रेणना लेनी चाहिदी है कि किवे उस बहादर कुडी ने अपनी शरीरक अप अंगता होण करके वी और सपनू काबू विच कर लिता रजनी जिन्दा बाद रजनी जिन्दा बाद दे नारे हर तरफ गुंजन लग दे हन